हेलो फ्रेंड, आज की इस video में हम बात करेंगे फ्लूइड मैकेनिक्स के कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट objective questions के बारे में। ये सभी क्वेश्चंस जो हैं आपके state psc exam के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे और इन सभी क्वेश्चंस को मैंने प्रीवियस ईयर एग्जाम जो state psc के हो चुके हैं उन सभी क्वेश्चन को यहाँ पर सेलेक्ट किया है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं क्वेश्चन ये आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। तो चलिए अब क्वेश्चन को देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन है हमारा match list one with list second. ठीक है, सिलेक्ट द करेक्ट आंसर। ठीक है, लिस्ट जो फर्स्ट वाली लिस्ट है उसको सेकंड वाली लिस्ट से आपको मैच करना है। तो पहला है डायनेमिक विस्कोसिटी, उसके बाद है काइनेमेटिक विस्कोसिटी, फिर है टोर्सनल स्टिफनेस और फिर है मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी। ठीक है, इसके सामने इन सभी की यूनिट दी गई है, तो आपको करेक्ट यूनिट उसी के सामने यहाँ पर बतानी है कौन सी होगी। तो मैं डायनेमिक विस्कोसिटी की यूनिट आपको बता दूं, इसकी होती है न्यूटन सेकंड पर मीटर स्क्वायर, और एक इसकी यूनिट और भी होती है अगर वो एग्जाम में आती है तो वो होती है पोइज। ठीक है, सीजीएस जो पद्धति है उसमें एक यूनिट होती है इसकी पोइज। ठीक है, और इसके बाद बात करते हैं काइनेमेटिक विस्कोसिटी की। तो काइनेमेटिक विस्कोसिटी की जो यूनिट होती है वो होती है मीटर स्क्वायर पर सेकंड, और एक यूनिट होती है इसकी स्टोक, सीजीएस में स्टोक होती है, और एक स्टोक is equal to दस की power four metre square पर सेकंड होते हैं। उसके बाद बात करते हैं टोर्सनल स्टिफनेस की। तो टोर्सनल स्टिफनेस की जो यूनिट होती है वो होती है न्यूटन पर मीटर। मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी की बात करें तो इसकी यूनिट होती है पास्कल। ठीक है, तो सबकी यूनिट आपको पता लग गई है। डायनेमिक विस्कोसिटी और काइनेमेटिक विस्कोसिटी में एक रिलेशन भी होता है, kinematic viscosity is equal to dynamic viscosity upon density. बता दूं मैं, जैसे कि kinematic viscosity, kinematic viscosity is equal to dynamic viscosity mu upon density rho. ये रिलेशन इसका काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इसे भी आप याद कर लो, और यूनिट तो इनकी इंपॉर्टेंट है ही। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है mercury does not wet the glass due to. जो मरकरी है वो हमारे ग्लास को वेट या गीला नहीं करती है। उसका क्या कारण है? इसका कारण है कि मरकरी के अंदर जो एडेशन फोर्स है वो बहुत ही कम और कोहेजन फोर्स बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए मरकरी जो है ग्लास को वेट नहीं करती है। तो इसका यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, इट्स एडेशन इज जीरो। ठीक है, तो इसका एडेशन फोर्स लगभग जीरो के इक्वल ही होता है मरकरी का, इसलिए ग्लास को वेट नहीं करती है अगर ग्लास में मरकरी को रखते हैं। इसके बाद बात करूं एडेशन और कोहेजन फोर्स की। एडेशन जो फोर्स होता है वो डिफरेंट टाइप ऑफ मटेरियल या सरफेस के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो आपस में अट्रैक्ट करते हैं, मतलब एक दूसरे से चिपक जाते हैं, उसे बोलते हैं adhesion different type of material में। लेकिन जब सेम टाइप के मटेरियल के मॉलिक्यूल आपस में चिपकते हैं तो उसे हम कोहेजन बोलते हैं। तो ये हो गया एडेशन और कोहेजन। मरकरी के केस में एडेशन जीरो होता है, कोहेजन ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से वो ग्लास को वेट नहीं करती है। तो इसका यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है Newton's law of viscosity depend upon the, तो न्यूटन्स लॉ ऑफ विस्कोसिटी किस पर डिपेंड करता है? तो ये डिपेंड करता है आपके shear stress and rate of strain पर, ठीक है। सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। और न्यूटन्स लॉ ऑफ विस्कोसिटी कौन सा होता है वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो फॉर्मूला होता है न्यूटन्स लॉ ऑफ विस्कोसिटी का, tau is equal to mu into D V upon D Y, ठीक है। तो यहाँ पे इसने पूछा है कि ये फॉर्मूला किस पर डिपेंड करता है। सबसे पहले ये होता है यहाँ पे कांस्टेंट, इसे बोलते हैं डायनामिक विस्कोसिटी, ये होता है शियर स्ट्रेस और ये होता है rate of shear stress strain, rate ये है शियर स्ट्रेस और ये होता है rate of shear strain, D V upon D Y को बोलते हैं रेट ऑफ शियर स्ट्रेन। तो जो ये फॉर्मूला है मेनली रिलेशन बताता है rate of shear strain and shear stress के बीच में, क्योंकि टो हमारा इनिशियली प्रोपोर्शनल होता है D V upon D Y के, ठीक है। बाद में जब इक्वल करते हैं तो तब ये हमारा कांस्टेंट आ जाता है म्यू, जिसे डायनामिक विस्कोसिटी भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये हमारा न्यूटन्स लॉ का, न्यूटन्स लॉ ऑफ विस्कोसिटी का जो फॉर्मूला है ये वाला मेनली यूज करते हैं हम, tau is equal to mu into D V upon D Y, ठीक है। और यहाँ पे जो हमारा रिलेशन है Newton's law of viscosity depend करता है वो shear stress and rate of shear strain या रेट ऑफ स्ट्रेन पर, ठीक है। तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है kinematic viscosity is equal to, ठीक है। तो काइनेमेटिक विस्कोसिटी को मैं बता चुका हूँ, ये होती है डायनेमिक विस्कोसिटी अपॉन डेंसिटी, ठीक है। तो इसका जो है बी ऑप्शन आपका यहाँ करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे बता दूं मैं, जो काइनेमेटिक विस्कोसिटी है उसकी जो यूनिट होती है एसआई यूनिट, वो होती है मीटर स्क्वायर पर सेकंड। और सीजीएस में आप बोल सकते हैं काइनेमेटिक विस्कोसिटी की यूनिट जो सीजीएस में वो होती है सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेकंड या फिर स्टोक, ठीक है। और stokes and metre square per second में जो रिलेशन है वो मैं बता दूं, एक metre square per second is equal to दस की पावर फोर स्टोक, ठीक है, इतना होता है। एक metre square per second is equal to ten की पावर फोर स्टोक होते हैं। ये आपको याद रखना है, ये रिलेशन काफ़ी बार पूछा जाता है एग्जाम में। मीटर स्क्वायर पर सेकंड जो यूनिट है वो एसआई यूनिट है और स्टोक जो है सीजीएस यूनिट है। तो इसकी जो एसआई को सीजीएस में चेंज करते हैं तो उसमें ये रिलेशन बनता है, ठीक है, इसे भी आप याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following has no unit, ठीक है, किसकी यूनिट नहीं होती है। आपका ये केपीएससी असिस्टेंट इंजीनियर में आया हुआ क्वेश्चन है। तो अगर मैं बात करूं सरफेस टेंशन की तो इसकी यूनिट होती है और इसकी यूनिट होती है न्यूटन सेकंड पर मीटर स्क्वायर। उसके बाद बात करते हैं काइनेमेटिक विस्कोसिटी की, इसकी भी यूनिट होती है, इसकी होती है यूनिट मीटर स्क्वायर पर सेकंड, ठीक है। और उसके बाद बात करते हैं बल्क मॉडुलस, ठीक है, इसकी यूनिट होती है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। स्ट्रेन की यहाँ पर कोई यूनिट नहीं होती है तो इसका सी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, स्ट्रेन की कोई यूनिट नहीं होती है। और यही क्वेश्चन ने पूछा है कि which of the following has no unit, तो सी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा SI unit of viscosity is. तो विस्कोसिटी की जो एसआई यूनिट है वो क्या होगी? तो एसआई यूनिट जो विस्कोसिटी होती है वो होती है न्यूटन सेकंड पर मीटर स्क्वायर, लेकिन यहाँ पर ये ऑप्शन में है नहीं, तो हम ये देखते हैं कि एक newton second per metre square equal होता है टेन पॉइज के, ठीक है, इक्वल होता है टेन पॉइज के, तो टेन पॉइज ऑप्शन में है तो इसलिए इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। एक newton second per metre square is equal to ten poise, इसलिए इसकी जो ऐसा यूनिट है वो टेन पॉइज को माना गया है, इसलिए इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब विस्कोसिटी की जो एम के एस यूनिट में जो एम के एस यूनिट होगी विस्कोसिटी की वो है kilogram force second per metre square. C G S unit हो जाएगी डाइन सेकंड पर सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। और ऐसा यूनिट आपको पता है न्यूटन सेकंड पर मीटर स्क्वायर, इन्हें आप याद कर सकते हैं सभी यूनिट को। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो है cavitation is caused by, cavitation हमारी किस कारण से होती है? तो cavitation is caused by low pressure, ठीक है, तो आपका सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। लेकिन कैविटेशन का जो बेसिकली क्या फेनोमेनन है वो हम बात करते हैं। कैविटेशन हमारी तब होती है जब भी हमारा लिक्विड का जो प्रेशर है वो वेपर प्रेशर से काफ़ी कम हो जाता है या फिर उसके इक्वल या फिर कम हो जाता है ना, उस टाइम पे हमारे पानी में या लिक्विड में वहाँ पे बबल बनना शुरू हो जाते हैं, ठीक है। बबल बनना जब शुरू हो जाते हैं तो वो बबल जो कोलैप्स होते हैं वो हाई प्रेशर, जहाँ पर हमारा हाई प्रेशर होगा वहाँ पर कोलैप्स होते हैं, और वहाँ पर जहाँ पर वो कोलैप्स होते हैं उस सरफेस पर एक डेंट बना देते हैं जिसे हम कैविटेशन बोलते हैं, ठीक है। तो इसका जो मेन कॉज है वो लो प्रेशर ही होता है, तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है in the CGS unit dynamic viscosity is expressed as, ठीक है, तो डायनेमिक विस्कोसिटी को सीजीएस यूनिट होती है इसकी पोइज, ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और इसकी ऐसा यूनिट होती है न्यूटन सेकंड पर मीटर स्क्वायर। और यहाँ पे जो फॉर्मूला दिया गया है न्यूटन्स लॉ ऑफ विस्कोसिटी का, ये वाला, यहाँ पे इसमें बता दूं जो टो है ये सीरियस स्ट्रेस है, म्यू विस्कोसिटी, और डीवी जो है ये फ्लूइड का जो वेलोसिटी है, और डीवाई जो दो फ्लूइड लेयर के बीच का डिस्टेंस है, ठीक है। और विस्कोसिटी का फॉर्मूला मैं बता चुका हूँ, न्यूटन सेकंड पर मीटर स्क्वायर ऐसा यूनिट में, और सीजीएस में होता है पॉइज, तो इसका ये ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। सीजीएस में पूछा गया है तो ये ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे। टेन नंबर क्वेश्चन है इसका, ये आपके जो है एच पी पी एस सी में आया हुआ क्वेश्चन है 2016 में। Compressibility of a liquid is expressed by its, ठीक है, तो कंप्रेसिबिलिटी को किससे एक्सप्रेस करते हैं, उसे करते हैं हम बल्क मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी से, तो इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और कंप्रेसिबिलिटी का जो फॉर्मूला होता है वो ये फॉर्मूला होता है, compressibility is equal to one upon bulk modulus, ठीक है। तो इसलिए कंप्रेसिबिलिटी जो एक्सप्रेस होती है बल्क मॉडुलस के फॉर्म में, मतलब एक्सप्रेस होती है, ठीक है। Compressibility is equal to one by bulk modulus, और बल्क मॉडुलस का जो फॉर्मूला है वो होता है bulk modulus is equal to increase of pressure upon volumetric strain, ये वाला, इसे भी आप याद कर लें, दोनों फॉर्मूला आपके इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। जो नेक्स्ट में इसने बोला है compressibility is the reciprocal of bulk modulus of elasticity, तो ये बल्क मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी की रेसिप्रोकल होती है हमारी जो है कंप्रेसिबिलिटी, ठीक है, ये भी याद रखना है। ये उल्टा होता है, कंप्रेसिबिलिटी उल्टी होती है, अपोजिट होती है, बल्क मॉडुलस की इनवर्स होती है, रेसिप्रोकल होती है, ठीक है, ये भी पॉइंट आपको याद रखना है। सभी इसके तीन पॉइंट हैं, एक ये कंप्रेसिबिलिटी और दूसरा बल्क मॉडुलस का फॉर्मूला और तीसरा ये रेसिप्रोकल होती है, वही तो तीनों पॉइंट को आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है surface tension is expressed as, तो सरफेस टेंशन को कैसे एक्सप्रेस करते हैं, force per metre length, sorry force per unit length से, ठीक है। तो इसका जो सरफेस टेंशन का जो फॉर्मूला होता है, ओ सॉरी यूनिट होती है, वो होती है इसकी न्यूटन पर मीटर या फिर जूल पर मीटर स्क्वायर, ठीक है। इसकी दो यूनिट होती है, न्यूटन पर मीटर या फिर जूल पर मीटर स्क्वायर। और इसका जो फॉर्मूला है सरफेस टेंशन का वो ये होता है सिग्मा, सरफेस टेंशन को सिग्मा डिनोट करते हैं, sigma is equal to F upon L. ये इसका बेसिकली फॉर्मूला यूज करते हैं हम सरफेस टेंशन के लिए। एफ जो है ये फोर्स है और एल जो है ये इकाई लंबाई या पर यूनिट लेंथ जो होता है वो है, और सिग्मा जो है ये सरफेस टेंशन है। तो ये फॉर्मूला इसका मेनली यूज़ किया जाता है, इसे भी आप याद कर लें। और इसकी यूनिट जो है न्यूटन पर मीटर और जूल पर मीटर स्क्वायर, वो भी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, वो भी पूछी जा सकती है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है kinematic viscosity is equal to, ठीक है। तो काइनेमेटिक विस्कोसिटी हम बता चुका हूँ कई बार, kinematic viscosity is equal to dynamic viscosity upon density होता है। और काइनेमेटिक विस्कोसिटी की जो यूनिट है वो नीचे दी भी गई है, इन सभी यूनिट को आप याद कर लें। पहली यूनिट है एसआई में मीटर स्क्वायर पर सेकंड, ठीक है। दूसरी सीजीएस यूनिट में है सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेकंड या फिर स्टोक होता है, ठीक है। और एक metre square per second is equal to होता है टेन की power four centimetre square per second, ठीक है, इसे याद कर लें। और एक होता है one metre square per second is equal to ten की पावर फोर स्टोक, ठीक है। तो इसे भी आप चार हैं, ये कोई सा भी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो इन सभी को आप याद कर लें, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। जेई लेवल का कोई भी एग्जाम होगा, जेई हो एई हो, वहाँ सभी ये जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उन्हें याद कर लें, सभी के लिए इंपॉर्टेंट होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है one poise is equal to, तो वन पॉइज किसके इक्वल होता है, ये होता है point one newton second per metre square. याद करना है ये आपको, डायरेक्टली याद कर रहे हो, या तो one poise equal to point one newton second per metre square देगा, या फिर एग्जाम में आपको दे सकता है कि one poise is equal to दस की power minus one newton second per metre square, या फिर एक बटे दस भी दे सकता है, one by ten newton second per metre square. तो तीनों कंडीशन को आपको याद रखना है, वो किसी तरह से, से भी एग्जाम में आपको दे सकता है। उसके बाद उसने न्यूटन्स लॉ ऑफ विस्कोसिटी का फॉर्मूला भी दिया गया है यहाँ पे, उसे भी आपको याद रखना है। Tau is equal to mu into D D upon D Y, ठीक है। टो शियर स्ट्रेस है, म्यू डायनेमिक विस्कोसिटी है, डी वी जो है वेलोसिटी ऑफ फ्लूइड और फ्लूइड की दो लेयर के बीच की डिस्टेंस डी वाई है।
उसके बाद डायनेमिक विस्कोसिटी जो होती है आपकी, उसका जो यूनिट है वो होती है पास्कल सेकंड या फिर न्यूटन सेकंड पर मीटर स्क्वायर। उसके बाद बात करते हैं कि एक पॉइज इज इक्वल टू होता है डाइन सेकंड पर सेंटीमीटर स्क्वायर के, ये दोनों इक्वल होते हैं, one poise equal to dyne second पर सेंटीमीटर स्क्वायर। और लास्ट में यहाँ पे बताया है कि one poise is equal to point one newton second पर मीटर स्क्वायर, या फिर यहाँ पर बोल सकते हैं कि इज इक्वल टू एक पॉइज इज इक्वल टू एक बटा दस न्यूटन सेकंड पर मीटर स्क्वायर। ठीक है, तो ये सभी पॉइंट आपको याद करने हैं, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होंगे। नेक्स्ट देखते हैं हम, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा fourteen number, capillary rise at 20 degree Celsius in clean glass tube of 1 mm bore containing water is approximately. ठीक है, तो यहाँ पे कैपिलरी राइज पूछा है, आपको टेम्परेचर दिया गया है और बोर का डाया दिया गया है। तो फॉर्मूला हमारा क्या होता है कैपिलरी राइज का, H is equal to four sigma cos theta upon rho g D. यहाँ पर सिग्मा की वैल्यू जो है वो 20 डिग्री सेल्सियस पर वाटर के लिए ऑलरेडी फिक्स होती है और ये फिक्स वैल्यू होती है sigma is equal to zero point zero seven three six newton per metre. ये आपको याद करनी है, ऑलरेडी फिक्स होती है वाटर के लिए 20 डिग्री सेल्सियस पर। थीटा की वैल्यू जो है क्लीन ग्लास ट्यूब के लिए थीटा की वैल्यू जीरो होती है, ये भी आपको याद रखनी है। दो चीज़ें आपको याद रखनी है। उसके बाद जब फॉर्मूले में आप रखेंगे तो फोर इंटू सिग्मा की वैल्यू आपको पता है वो आप रख लेंगे point zero three six, point zero seven three six. उसके बाद कोस थीटा की वैल्यू, कोस जीरो की वैल्यू जो है वो आप यहाँ रख देंगे, एक हो जाएगी। उसके बाद रो की value nine eight one zero, rho into D की वैल्यू, और उसके बाद आप यहाँ जो भी वैल्यू आप पुट करेंगे तो आप में जो एंड में आपका आंसर आएगा वो आएगा थर्टी एम एम। इस तरह से आप निकाल सकते हैं इसको, ठीक है, कैलकुलेशन को। काफ़ी आसान है, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, ठीक है। सभी की वैल्यू फिक्स है यहाँ पर, बीस डिग्री सेल्सियस पर वाटर की सरफेस टेंशन की फिक्स होती है और क्लीन ग्लास ट्यूब के लिए थीटा की वैल्यू जीरो होती है। भी आपको याद रखना है, बाकी आपको फॉर्मूले रख के कैलकुलेशन कर दिए आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो इसका जो है आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसके जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो भी आपको नीचे आंसर में दिए गए। क्वेश्चन है surface tension is due to, तो सरफेस टेंशन किसकी वजह से होती है, तो ये होती है मेनली आपकी कोहेजन की वजह से। ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है सरफेस टेंशन के बारे में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं ये भी आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। Surface tension occurs at the interface of liquid and gas और at the interface of two liquid, ठीक है। सरफेस टेंशन हमेशा जो होती है वो गैस और लिक्विड के इंटरफेस पर होगी, या फिर वो होगी दो लिक्विड इंटरफेस पर, दो मीडियम जहां पर भी इंटरफेस होंगे आपस में मिलेंगे वहीं पर हमारी सरफेस टेंशन एग्जिस्ट करेगी। नेक्स्ट जो हमारा इंपॉर्टेंट पॉइंट होगा इसमें वो ये होगा कि it is a surface phenomenon, ये हमेशा सरफेस पर ही होता है।
उसके बाद है it is a force per unit length, ठीक है, ये जो सरफेस टेंशन होती है इसका फॉर्मूला भी है sigma is equal to F upon L, ठीक है, एफ यहाँ पे फोर्स है और एल लेंथ है, तो फोर्स पर यूनिट लेंथ में इसे एक्सप्रेस करते हैं। उसके बाद लास्ट है कि फॉर वाटर एयर इंटरफेस के लिए 20 डिग्री सेल्सियस पर जो सरफेस टेंशन की वैल्यू होती है वो होती है point zero seven three six newton per metre, ठीक है। तो ये हमेशा वैल्यू आपको याद रखनी है। और क्लीन ग्लास ट्यूब के लिए थीटा की वैल्यू अगर आपसे पूछता है तो वो जीरो होती है, वो याद, याद रखनी है। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है last, it is due to the cohesion only. तो सरफेस टेंशन जो हमारी होती है वो मेनली कोहेजन की वजह से होती है। तो इन सभी पॉइंट को आप अच्छे से याद रखें, आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। तो ये थे 15 क्वेश्चन जो मैंने पीएससी, जितने भी पीएससी के एग्जाम है, एमपीएससी हो या फिर केपीएससी हो, एचपीपीएससी हो, ठीक है, उन सभी के लिए यहाँ पे बताया है। और आपके आने वाले एग्जाम जैसे कि Asam psc में अब ये एग्जाम आने वाला है, तो उसके लिए video काफ़ी इंपॉर्टेंट होगी। video पे अगर रिएक्शन आपका अच्छा आता है, आप अच्छे लाइक करते हैं या अच्छे कमेंट करते हैं, ठीक है, तो मैं नेक्स्ट video में लगभग 100 क्वेश्चन के आसपास इसी तरह की video में एक्सप्लेन करूँगा, ठीक है। इस बार मैं सिर्फ 15 क्वेश्चन रख रहा हूँ video में। अगर video आपको अच्छी लगती है तो इसे लाइक करें, ठीक है, और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। नेक्स्ट video में मैं लगभग 100 क्वेश्चन यहाँ पे रखूँगा, अगर इस video पर रेस्पॉन्स अच्छा आता है तो, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट video में।